साम अलेकुम प्यारे बच्चो आज मैं आपको प्रैमरी लर्निंग बाई सबा में मैथेमेटिक्स स्टैंडर्ड टू का चेप्टर नमबर वन समझाओंगी तो चलिए आज हम सबक नमबर एक समझते हैं मैथेमेटिक्स रियाजी में और इसे बगोर समझेंगे तो चलो बच्चो आज हम सबक नमबर एक को समझते हैं लेट सेंडल जोमेटिक शेप्स सबक का नाम है लेट सेंडल जोमेटिक शेप्स सबक का नाम है लेट सेंडल जोमेटिक शेप्स इसे हम उर्दू में कहेंगे आओ इस्तेमाल करें हिंसी शकले तो चलो, अब हम देखते हैं, यहां एक आपको टेबल दिख रहा है, टेबल पर बहुत सारी चीज़े रखे भी दिख रही है, कौई मुझे बता सकता है, इन चीज़ों के नाम किसे पता है, तो आप मुझे बोलिये, कि टेबल पे मुझे कौन-कौन सी चीज़े दिख रही है आप सबको मुझे जैसा बॉल दिख रहा है जोकर की टूपी दिख रही है और बॉक्स दिख रहे है बॉल अलग-अलग साइज में है कोई छोटा बॉल है, कोई बड़ा बॉल है फिर कोई एकदम बहुत बड़ा बॉल है फिर वहाँ आपको कौन रखे वे दिख रहे है सिलेंडर नुमा आपको डबे रखे वे दिख रहे है बॉटल रखी हुई दिख रही है दिख रहे हैं सबको तो चलो अब हम देखते हैं नीचे Let's collect, जमा करें Match sticks, boxes, cartoons of toothpaste, मिठाई, etc माचिस की डपिया और cartoons of toothpaste जो हमारे toothpaste के box आते हैं खाली वो और मिठाई की box आते हैं मिठाई के box भी आपने देखे होएंगे जो चौकुट शेप में रहते हैं वो भी एक geometric shape से Water bottles, balls of different sizes Water bottles भी एक geometric shapes में आएंगे और balls of different sizes जो ball है वो बड़े रहते हैं फिर छोटे रहते हैं फिर छोटे रहते हैं वो size भी geometric shapes में आएंगी A clown cap and pipes made of card paper Clown caps जो आती है, joker की टोपी वो भी shape में आएंगी हम उसे काई से बनाते हैं? Card paper से Observe the objects on the table हाँ, आपको क्या करना है? Table पर जो चीजे रखी हुए उसे गौर से देखना है Observe करना है ध्यान से देखना है Separate the objects of similar shape आपको क्या करना है? जो एक जैसे shape की जो चीजे हैं उनको अलग करना है जैसा आप ऐसा बोल सकते हैं चोटा बॉल बड़ा बॉल जो है वो हम एक साथ रख देंगे फिर जो boxes है वो हम एक साथ रखेंगे फिर जो कोन है जो जो कर की टोपी हम उसे एक साथ रख सकते हैं हमें एक जैसे shape को अलग-अलग रखना है क्यूबोइट और पैरेलल इलिपेपाइट पिक अप एंड हैंडल आ मिठाई बॉक्स आपको क्या करना है एक मिठाई बॉक्स को उठाना है एक shape such as इस इस कॉल्ड आ क्यूबोइट और आ पैरेलल इलिपेपाइट ठीक है यह जो shape है इसे हम क्या बोलेंगे क्यूबोइट मतलब उर्दू में बोलते हैं उसे मकबनुमा उर्दू में उसे बोलते हैं मकबनुमा क्यूबोइट को हमें हाथ में लेना है मिठाई के बॉक्स को उसका जो shape है उसे कहते हैं क्यूबोइट Cuboid यहने उर्दु में बोलेंगे उसे मकब नुमा You must have seen bricks on construction sites हाँ आपने कभी देखे होंगे bricks को, eat को देखे होंगे आपने जहां घर बनते हैं, घर की जहां तामीर होती है वहाँ आपने देखे होंगे छोटी-छोटी इटे रहती है Brown color में, ठीक है? Brown color की इटे रहती है, तो इटे आपने देखे होंगे उसके, आपने उसका शेप देखे कभी, इटो के शेप पे कभी ध्यान दिये, नहीं ध्यान दिये होंगे लेकिन अब ध्यान देना, उस शेप को cuboid बोलते है अब हम कभी ध्यान देना आपने, इस शेप में एजेज है, एजेज मतलब जो किनारे है, वो कितने रहते है मैं आपको बताती हूँ किनारे इसमें कितने रहते है How many corners और इसमें कोने कितने रहते है Let's see, a cuboid has four edges, four किनारे है आपने कभी ध्यान दिये, देखो आपको yellow color का एक box दिख रहा है, वो eat के जैसा दिख रहा है यह four shape है, किनारे कितने shape में रहते है, इसके four shape में रहते है और इसके जो corner है, कोने, कोने कितने रहेंगे, इसमें देखो, इधर से corner लिखावा है 1, 2, 3, 4, और इधर से 5, 6, 7, 8, 8 क्या रहेंगे, corner 8 रहेंगे Let's see, a cuboid has four edges and eight corners, जो box लिखावा है, वहाँ पे पहले इसमें आएंगा four edges, मतलब इसके पांच किनारे हैं, और corner में आएंगा eight edges Now let us, now let us look at the surface of a cuboid They are all flat, सब एक जैसे है, flat है, इसमें कोई gold शकल है क्या, नहीं है न, आप खुद देखिए, इसमें कोई भी gold शकल नहीं है सब flat है, सीधे है एकदम If we place a cuboid on a slide in a park, it will slip down the slope because of its flat surface हाँ, अभी आप देखेंगे, जब हम पार्क में जाते हैं, पार्क में slide रहती है Slide पे से कभी आप इस तरह की चीज को फेकेंगे, जैसा box को आप नीचे फेकेंगे Cuboid वाले box को आप नीचे कभी फेकेंगे, तो वो सीधा ही जाएंगा फिसलते हुए, वो सीधा जाएंगा, वो रोल नहीं होगा, वो सीधा ही नीचे जाएंगा Ball अगर से आप फेकेंगे, तो वो रोल होते हुए जाएंगा बट जो cuboid है, वो रोल होते हुए नहीं जाएंगा Find out the objects on the table of cuboid shape हाँ, अभी आपको क्या देखना है, अभी आपको चेक करना है कि यह जो टेबल पर जो चीजे रखी हुए है इसमें cuboid वाली shapes की कौन सी चीजे है, आपको देखो yellow color का box दिख रहा है उपर हाँ, और कौन सी चीजे आप मुझे बताईए, जरा आप आंसा दीजे मुझे के cuboid वाली shape की कौन सी चीजे है आपको cuboid अच्छे से समझ में आया, उर्दू में इसे कहते है मकब नुमा उर्दू में इसे कहेंगे मकब नुमा अब हम आगे दूसरे वाली शकले देखेंगे कौन, कौन हम देखेंगे now let's take a look at the clown's cap you have made हाँ, आपने कभी clown's cap बनाई है, हमने बनाई है clown's cap, आपको याद होगा हमने भी बनाई है clown's cap, तो clown's cap में क्या होता है कि वो जो उपर की जो shape है, उपर का जो shape है वो cone जैसा रहता है और बीच में, बीच में जो है वो edges रहते हैं, ठीक है? तो उपर का जो shape है उसका cone आएंगा, its shape is called a cone हाँ, इस shape को क्या बोलेंगे, joker की टोपी को कोन से shape में कहा जाएंगा? कोन, इसे क्या कहा जाएंगा कोन, कोन दशेप लाइक, अ क्लाउन स्केप और फूल स्केप हाँ, आपने कभी देखे होंगे क्लाउन स्केप, जोकर की डोपी फूल स्केप देखे होंगे इस कॉल्ड अ कोन, यू आर सिमिलर विद एन एंस्क्रीम कोन यह और इससे सिमिलर चीजे कोन सी है, आप बोल सकते है जैसा आइस्क्रीम कोन है कभी आपने आइस्क्रीम खाए होंगे वैसे भी बच्चों को बहुत पसंद रहता है आइस्क्रीम तो आइस्क्रीम कोन जो है वो भी कोन से सिमिलर है और महंदी कोन मेहदी कोन भी कोन से similar रहती A cone has one edge and one corner हाँ, इसके अंदर क्या रहता है? मैं आपको बताती हूँ, इसके अंदर रहते है one edge और one corner रहता है, ठीक है? one edge रहेंगा इसमें और one corner रहेंगा मैं आपको बताऊंगी अभी कि one edge है, यह देखो यह जो आपको shape दिख रहा है, यह cone है ठीक है, c-o-n-e cone और यह वाला जो shape है, इसे बोलेंगे edge edge मतलब किनारा, edge मतलब किनारा e, e, g, d, g, e, edge, ठीक है? edge a cone has edge and one corner, the flat base of a cone is circular, see how the sloping surface of a cone turns continuously round it, हाँ, जब हम इसे कोई चीज के पास, slop से डालेंगे तो वो गोल-गोल-गोल-गोल round होते हुए नीचे जाएंगी, जैसा भी मैंने आपको बताया है कि जो क्यूपोइड है, वो सीधा जाएंगा, बट ये जब कोन जब हम नीचे डालेंगे, slope से, कोई slide से या किसी से तो वो round-round होते हुए नीचे जाएंगा it is called a curved surface, हाँ, इसे हम क्या कहेंगे, curved surface अब हम दूसरा shape देखेंगे, cylinder now look at the water bottle, हाँ, कभी आपने water bottle देखी है, water bottle की जो शकल है, जो उसका structure है, वो भी cylinder की तरह होता है, water bottle आप अभी भी ले कर देखिए, घर पे होंगी तो, उसकी शकल इस तरह है, cylinder की तरह, the shape of the bottle is called a cylinder, जो bottle का shape है, उसे cylinder कहेंगे, cylinder, a bottle like shape, which has a circular base, is called a cylinder or a circular prism, इसे हम water bottle, इसी water bottle के shape को, देखेंगे, कि वो गोल circular में रहती है, गोल, नहीं इसमें कोई, कोन है, और नहीं, इसमें कोई edges है, a cylinder has two edges, हाँ, इसमें edges है, इसमें कितने edges रहते हैं, बट two edges रहते हैं, ठीक है, two edges रहते हैं, इसमें, बट not a single corner, एक और बात ध्यान में रखिए आप, इसके अंदर corner नहीं है, जैसे हमने उपर देखा है, यह देखिए, कोन में corner है, बट इसमें, कोन में corner है, बट cylinder में corner नहीं है, अभी हम देखेंगे, flat top surface, curved surface, flat bottom surface, अभी मैं आपको समझाती हूँ, wait, यह देखिए, flat top surface, curved surface, मतलब goal, और यह है, flat bottom surface, flat, मतलब यह नीचे का जो side आएंगा, slander का तो उससे कहेंगे, हम flat, flat है ना, एकदम सीधा है, उपर का भी flat है, और जो बीच में जो है, वो curved है, curved मतलब goal तरह से हैं, ठीक है, अभी हम आगे वाली को देखेंगे, आगे वाली शकल को देखेंगे, अभी हम आगे वाली शकल आती है, spare, a ball is said to be spherical, हाँ, जो spare है, अभी कौन से shape का रहता है, ball देखेंगे, ball आपके सब के घर में हैं, तो ball को आपने देखेंगे, spare, a ball is said to be spherical, spare, a shape like a ball is called a spare, जो ball का जो shape है, ball की जो शकल है, उसे spare बोलेंगे, a spare has no edge and no corners, हाँ, इसके अंदर ना ही edge है और ना ही इसमें corners है, यह एक्तम गोल शकल का है, देखो आप, आप ball को भी, ball का भी आप गोर से मुशाइदा करो, उसमें नहीं आपको कोन दिखेंगी और नहीं इसमें किनारे दिखेंगे, आपको वो हर तरह से goal दिखेंगा, no part of a spare is flat, हाँ, उसमें कोई भी part नहीं है, वो एक्दम flat रहता है, it turns continuously, thus a spare has only a curved surface, आप देखेंगे उसे goal घुमाते रहेंगे, वो continuously goal घुमते रहेंगा, अभी हम देखेंगे match the pair, आपको यहाँ पे कुछ तस्वीरे दिख रही है, सबको दिख रही है, तस्वीरे, शेप बने हुए दिख रहे हैं, और उसके बाजू में लिखा हुआ है, name of shape, ओके, आपको यहाँ शेप बने हुए है, color में देखो, आपको shape बने हुए दिख रहे है, yellow, green, sky blue, और orange में, और यहाँ पे आपको उसके name of the shape दिख रहे है, तो चलो, अभी हम क्या करेंगे, match the pair करेंगे, match the pairs करेंगे, अच्छा, पहले आपको क्या लिखावा दिख रहा है, कौन सा shape है, कोई मुझे बताएंगा, यह shape कौन सा है, जल्दी से मुझे बताओ, comment करके कि यह shape कौन सा है, यह shape कौन सा है, cuboid, ठीक है, cuboid को हम जोड़ेंगे second से, देखो, वहाँ लिखावा है, cuboid, c-u-b-o-i-d, cuboid, उसके बाद में देखो, आपको cold शक्ल दिख रहे है, गोल शक्ल मतलब green कलर की गोल शक्ल दिख रहे है, वो है spare, तो चलो हम से जोड़ेंगे, four से spare, s-p-h-e-r-e, spare, उसके बाद देखो, आपको एक sky blue कलर का गोल, एक आपको round दिख रहा है, तो हम उसको जोड़ेंगे, cylinder से, ठीक है, c-y-l-i-n-d-e-r, cylinder, उसके बाद आपको fourth पर दिख रहा है, एक joker की टोपी, या फिर हम उसे बोलेंगे, cone, ठीक है, cone भी हम उसे बोल सकते, यह shape को cone बोलते, c-o-n-e, cone, जैसा joker की टोपी रहती है, ice cream रहते है, और कौन सी शकले आएंगी, आप मुझे बोलो, कि cone की शकले कौन कौन सी रहेंगी, आप मुझे बोलेंगे, और cylinder की भी शकल, आप मुझे बता सकते हो, कि cylinder की शकल कौन सी आएंगी, ठीक है, आपको यह सबक समझ में आया, पहले हमने समझे है, cue boy, दूसरा हमने समझे है, cone, तीसरा हमने समझे है, cylinder, और चौता हमने समझे है, spare, तो आप मुझे इसकी अलग-अलग मिसाले देके, अभी कि मुझे बोल सकते है, कि कौन सी शकल की कौन सी चीज है, ठीक है, चलो अलग-फिस, दुआउं में मुझे याद रखो, और अपना ध्यान रखो, फिर हम मिलेंगे कोई दूसरे सबक के साथ, अलग-पिस, अलग-अलग-अलग-पिस, तो आप मुझे है, कोई दूसरे सबक क